So hello students, welcome to JimsOrbit. Today we are going to end our chapter Outcomes of Democracy. तीन हेड हमारे पास पढ़ने को बाकी रह गए हैं, तीन हमने पढ़ लिए हैं। तो इसके बाद civics का सिलेबस हमारे पास फॉर्मली ख़त्म हो जाएगा एकदम ट्वेंटी ट्वेंटी एंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए। फिर हमारे पास क्वेश्चंस बचेंगे करने को, थोड़ा रिवीजन बचेगा एंड दैट्स ऑल। तो आज शुरू करते हैं अपने नए हेड के साथ, Reduction of Inequality and Poverty. हम अभी तक पढ़ रहे थे outcomes of democracy में कि क्या-क्या वो मेजर्स हैं जिससे कि democracy के outcomes को हम मेजर करते हैं, एसेस करते हैं कि democracy is whether democracy is a good government और बैड गवर्नमेंट। उसमें हमने कुछ चीज़ें पढ़ी थी, तो हम एक्सपेक्टेशंस पढ़ रहे थे कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से, एक democracy से लोगों को, उसके सिटीजन्स को एक्सपेक्टेशंस क्या होती हैं और क्या-क्या वो सुटेबल कंडीशंस हैं जो कि एक democracy को सक्सेसफुल गवर्नमेंट बनाती हैं। तो उसमें आज हम शुरू कर रहे हैं Reduction of Inequality and Poverty. ये बहुत अच्छा टॉपिक है, ये हम सुनते भी रहते हैं कि भाई इनइक्वालिटी ख़त्म हो, गरीबी ख़त्म हो, Poverty हटे तो देश का उत्थान होगा, देश का हमारे डेवलपमेंट होगा। तो ये एक एक्सपेक्टेशंस होती हैं। सबसे पहले कोई भी किसी भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से सिटीजन्स को, वहाँ के लोगों को कुछ एक्सपेक्टेशंस होती हैं। तो इस पर्टिकुलर टॉपिक से लोगों को क्या एक्सपेक्टेशन होती है कि डेवलपमेंट से ज़्यादा लोग चाहते हैं कि उनकी कंट्री में, उनके लोगों के बीच में इकोनॉमिक डिस्पैरिटी ख़त्म हो। इकोनॉमिक डिस्पैरिटी का मतलब है कि जो इकोनॉमिक गैप है, जो अमीरी गरीबी है, कि अमीर ज़्यादा गरीब ज़्यादा, अमीर और गरीब के बीच में जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है, गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर होता जा रहा है। तो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी बहुत ख़त्म हो जाए, ये लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है। पहली क्या कि इकोनॉमिक डिस्पैरिटी, इकोनॉमिक गैप्स खत्म हो। दूसरा justice in distribution of goods and opportunities, कि जो distribution of goods and opportunities है वो इक्वल हो, वो ऐसा ना हो कि किसी एक क्लास को ज़्यादा फेवर मिल रहा है, किसी एक कम्युनिटी के लोगों को ज़्यादा फेवर मिल रहा है, जिसका हमने बहुत स्ट्राइकिंग एग्जाम्पल देखा था कहाँ पे, ये हमने देखा था श्रीलंका में, कि श्रीलंका में तमिल्स को डिस्कार्ड किया जाता था, तमिल्स को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी, जबकि सिन्हालीज को गवर्नमेंट जॉब्स में और यूनिवर्सिटी में क्या मिलती थी, अपॉर्चुनिटीज मिलती थी, उनको फेवर किया जाता था। तो दूसरी एक्सपेक्टेशन ये होती है लोगों की कि जो distribution of goods and opportunities है उसमें इक्वालिटी आए, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। और थर्ड है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ। ये सबसे मेन पॉइंट होता है कि जिससे हमारे यहाँ इकोनॉमिक डिस्पैरिटी खत्म हो, कि जो वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन है वो सबके पास क्या हो, इक्वल हो। कोई ऐसा ना हो कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ हो जाए कि जो रिसोर्सेज हैं, जो पैसा है वो किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी या चंद लोगों के हाथ में इकट्ठा हो जाए और बाकियों को मिले ही ना, तो वो गरीब हो ही जाएंगे। ऐसा ना हो। तो ये तीनों एक्सपेक्टेशंस होती हैं हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से। लेकिन democracy इसमें कितना खरा उतरती है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कितने इसमें कड़े कदम उठाती है जिससे कि वो ये तीनों अपने सिटीजन्स को इंश्योर कर पाएँ। तो प्रैक्टिकल रिकॉर्ड ये है हमारा कि democracy में पॉलिटिकल इक्वालिटी तो होती है। पॉलिटिकल इक्वालिटी का मतलब क्या हो गया हमारे पास, पॉलिटिकल इक्वालिटी का मतलब हो गया कि everyone has a right to vote, कि सबके पास राइट टू वोट है, सबके पास क्या है, इक्वल पार्टिसिपेशन है पॉलिटिकल प्रोसेसेस में। तो ये तो है हमारे पास।
ये तो पॉलिटिकल इक्वालिटी तो हमारे पास अचीव्ड है कि क्योंकि democracy का मतलब ही यही है कि वहाँ पे पॉलिटिकल इक्वालिटी है कि किसी को बार नहीं किया जा रहा, किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जा रहा, कि कोई वोट नहीं दे सकता, सबके लिए एक यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है कि भाई आप अट्ठारह साल से अट्ठारह साल से ऊपर के हो तो आप वोट दे सकते हो। सबके लिए पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है कि आप एडल्ट हो, आपने एज क्राइटेरिया फुलफिल कर रखा है तो आप पॉलिटिकल पॉलिटिकली पार्टिसिपेट कर सकते हो। लेकिन इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज जो है वो डेमोक्रेसीज में हम देखते हैं बढ़ती जा रही हैं। मतलब जो अमीर और गरीब के बीच में जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है, अमीर लोग अमीर होते जा रहे हैं, गरीब लोग गरीब होते जा रहे हैं। या फिर अगर हम एसेस करें, साल का डेटा निकालें तो हमारे पास आता है कि गरीब लोग ज़्यादा बढ़ रहे हैं हमारे हमारे यहाँ हमारे यहाँ हंगर का ज़्यादा बढ़ रहा है। ऐसी बहुत गरीब कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश हो गया, ऐसी कंट्रीज़ जो हैं, ये नेपाल हो गया, इनमें जो है ये डेटा हमें साफ-साफ देखने को मिल जाता है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ बढ़ रही हैं। हमारे जैसा देश जो कि बहुत बड़ा देश है, बहुत डाइवर्स देश है, वहाँ पे भी हमें ये देखने को मिल जाता है कि पॉलिटिकल इक्वालिटी तो है, लेकिन इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ जो हैं वो डे बाय डे बढ़ रही हैं। कैसे बढ़ रही हैं कि जो अल्ट्रा रिच पीपल हैं, जो चंद लोग हैं, कुछ ही लोग हैं जो कि बहुत अमीर हैं, उनके पास सारे रिसोर्सेज हैं, सारे रिसोर्सेज उनके पास हैं, सारी वेल्थ उनके पास है और सारी अपॉर्चुनिटीज उनके पास है। तो जिससे क्या होता है, जिससे क्या होता है कि जो गैप है बीच में, लोगों के बीच में इकोनॉमिक इनइक्वालिटी जो है वो बढ़ती जा रही है। तीसरा कि ऐसा तो है ही है कि भाई कुछ चंद लोग जो हैं वो बहुत अमीर हैं, लेकिन हमारे यहाँ कुछ पॉपुलेशन ऐसी होती है डेमोक्रेसीज में, कुछ पॉपुलेशन ऐसी होती है कि उनके पास अपना बेसिक नीड को फुलफिल करने तक के इंतजाम नहीं होते। बेसिक नीड क्या है हमारे पास? फूड, क्लॉथिंग और शेल्टर, कि रोटी, कपड़ा, मकान, ये तक फुलफिल करने के लिए उनके पास मीन्स नहीं है, उनके पास अपॉर्चुनिटीज नहीं है। अब democracy में होता क्या है, इंडिया का एग्जांपल आप ले लीजिए, तो जो गरीब लोग हैं वो मेजोरिटी में वोटर्स होते हैं, गरीब लोगों की संख्या जो है वो वोटिंग ज़्यादा देती है। तो क्या होता है कि हर पॉलिटिकल पार्टी अपना फोकस किस पर रखती है कि उनका वोट ना छूटे, कि उनकी जो वोटिंग पॉपुलेशन है, जो उनका वोटर्स है, वो उनके साथ जुड़ा रहे। तो उसके लिए करना क्या चाहिए? करना चाहिए कि गरीबों का उत्थान हो, गरीबों का डेवलपमेंट हो, वो अपने स्टेटस से बाहर आए, उनको कम से कम बेसिक नीड्स जो है वो अवेल कराए जाएं। पर ऐसा नहीं होता, पार्टी जो है अपने वोट्स लूज करना नहीं चाहती, इसलिए गरीब जो है वो गरीब ही रहते हैं। तो एक्चुअल लाइफ में हमने देखा कि democracy इतनी सक्सेसफुल नहीं है इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ को रिड्यूस करने में जितना कि हम उनको एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हो। गवर्नमेंट जो है वो इतना इतना कीन हमें नहीं दिखती, इतनी वो ईगर नहीं दिखती Poverty को हटाने के लिए जितना कि सिटीजन उनसे एक्सपेक्ट करते हैं। और ऐसा भी है कि कुछ कुछ कंट्रीज़ में तो जो गरीब लोग हैं, जो कुछ कुछ कंट्रीज़ हैं, जो गरीब देश हैं, वो डिपेंडेंट हैं बाकी कंट्रीज़ के ऊपर अपने सिर्फ खाने पीने को लेकर के, कि बाकी कंट्रीज़ से फंड आएगा, बाकी कंट्रीज़ से अगर डोनेशन आएगी तो वहाँ के लोगों का खाना पीना चलेगा। तो democracy का एक ये नेगेटिव पॉइंट है कि यहाँ पे इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ जो है वो बढ़ती जा रही हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ सिर्फ democracy में बढ़ रही हैं, लेकिन democracy में बढ़ रही हैं वो इसलिए अलार्मिंग है हमारे लिए क्योंकि democracy में हमारे पास क्या है, हमारे पास मेथोडोलॉजी है, हमारे पास हमारे पास वो सारे इक्विपमेंट्स हैं जिससे कि हम इस नीड को, इस क्राइसिस को एड्रेस कर सकें। हम democracy में बहुत अच्छे तरीके से Poverty को हटा सकते हैं, लेकिन अगर नहीं हट रही, बढ़ रही है, तो यानी कमी लोगों में है, कमी गवर्नमेंट में है, कमी democracy के फंक्शनिंग में है, क्योंकि democracy का जो प्रिंसिपल है वो तो बहुत आइडियोलॉजिकल है। अब एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी, इसको समझने के लिए हमें ज़्यादा दूर नहीं जाना, इसको समझने के लिए हमें जाना है अपने चैप्टर वन पे, पावर शेयरिंग पे। पावर शेयरिंग में हमने देखा था एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी का बेस्ट एग्जाम्पल कहाँ था, वो हमने देखा था बेल्जियम में, कि बेल्जियम में अलग-अलग कम्युनिटी थी, लैंग्वेज बोलने वाली कम्युनिटी थी, अलग-अलग पॉपुलेशन थी, लेकिन वहाँ पे लोग उन, उन पॉपुलेशन के बीच में टेंशन रही कुछ पीरियड, क्योंकि वहाँ पे जो डच थे वो all over the country majority में थे, लेकिन, अ, जो कैपिटल में थे वो माइनॉरिटी में थे, और फ्रेंच के साथ ये उल्टा केस था। तो वहाँ पे डच और फ्रेंच के बीच में कुछ सालों तक प्रॉब्लम रही, लेकिन वहाँ के जो कॉन्स्टिट्यूशन जब अमेंड किया गया, वहाँ के जो मिनिस्टर्स थे उन्होंने इस बात को समझा और वहाँ पे एकोमोडेट किया गया सोशल डाइवर्सिटी को। तो सोशल डाइवर्सिटी क्या है कि जब हमारे यहाँ अलग-अलग रिलीजन को फॉलो करने, फॉलो करने वाले लोग, अलग-अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग, अलग-अलग कल्चर के, अलग-अलग ट्रेडिशन के लोग अगर रहते हों तो उनके बीच में डिफरेंसेस आना मामूली बात है कि भाई अलग-अलग कल्चर रिलीजन है तो डिफरेंसेस होंगे, लेकिन उनको अकोमोडेट कैसे किया जाएगा उसके लिए बेस्ट है democracy की। अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, अगर किसी देश में democracy है तो वहाँ पे अकोमोडेशन करना सोशल डाइवर्सिटी के बीच में, अलग-अलग डाइवर्सिफाइड ग्रुप्स को यूनाइट करना बहुत ईजी है, जिसका एग्जाम्पल हमने देखा था बेल्जियम में, और ठीक इसका उल्टा एग्जाम्पल देखा था हमने श्रीलंका में। हालाँकि श्रीलंका भी हमारे पास डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, लेकिन वहाँ पे अकोमोडेशन नहीं हो पाया। तो क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं सोशल डाइवर्सिटी के अकोमोडेशंस को लेके? तो पहली एक्सपेक्टेशन होती है लोगों की कि डेमोक्रेसीज में हारमोनियस सोशल लाइफ होनी चाहिए, मतलब कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, वॉर्स ना हो, टेंशन्स ना हो। तो democracy में क्या हो कि सोसाइटी जो है, जो सोशल लाइफ है लोगों की, वो बहुत हार्मनी और पीसफुल रहे। दूसरा कि जितने भी सोशल डिफरेंसेस और डिविजन्स है सोसाइटी में उनको एकोमोडेट किया जाए। देखो ऐसा कहना एकदम गलत है कि सोशल डिफरेंसेस नहीं होंगे, अगर हैं उनको तो एकोमोडेट किया जाए। और तीसरा कि वहाँ पे मैकेनिज्म होना चाहिए कि जिससे कि कॉन्फ्लिक्ट्स रिजॉल्व हो सके, क्योंकि हमने कह दिया कि अगर सोशल डिफरेंसेस हैं, सोशल डिविजन्स हैं, तो मेरे यहाँ कॉन्फ्लिक्ट हो, होगा, मामूली बात है, मेरे, मेरे यहाँ की कॉन्फ्लिक्ट्स ऐसे उठेंगे तो, लेकिन उन कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने के लिए क्या होना चाहिए, मेरे पास मैकेनिज्म होना चाहिए कि जिससे कि पीसफुली वो कॉन्फ्लिक्ट क्या है रिजॉल्व हो जाए, जिससे कि जो सिचुएशन जो है वो ज़्यादा केओस में ना आए, ज़्यादा वर्स ना हो, ज़्यादा बदतर ना हो, जैसे कि श्रीलंका में हो गई थी। तो वही बात जो हमने अभी बोली कि किसी भी सोसाइटी में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो परमानेंटली रिजॉल्व नहीं हो सकते, कि कॉन्फ्लिक्ट्स उठा उसका रिजोल्यूशन हुआ, ऐसा नहीं हो सकता। परमानेंटली कॉन्फ्लिक्ट्स रिजॉल्व नहीं होते, लड़ाइयाँ उठती रहती हैं, डिफरेंसेस होते रहते हैं, परमानेंटली कुछ सॉल्व नहीं होता। लेकिन एक हमारे पास मैकेनिज्म होना चाहिए कि हम उन डिफरेंसेस को नेगोशिएट कर पाएँ, उनको सॉल्व कर पाएँ। जैसे जैसे हमारे पास प्रॉब्लम्स अराइज हो रही हैं, जैसे जैसे हमारे यहाँ कॉन्फ्लिक्ट्स उठ रहे हैं ग्रुप्स के बीच में, कम्युनिटीज़ के बीच में, सोशल डिविजन्स के बीच में, तो उनको हम रिजॉल्व कर पाएँ पीसफुली, एमिकेबली।
थर्ड की democracy can accommodate social differences and handle conflicts and division. तो इसके लिए बेस्ट सुटेबल रिक्वायरमेंट है democracy, कि अगर आपको सोशल डाइवर्सिटी को एकोमोडेट करना है और एकोमोडेशन के साथ साथ आपको वहां पे कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन का मैकेनिज्म भी निकालना है, क्योंकि अगर सोशल डाइवर्सिटी होगी तो बट ऑब्वियस है कि मेरे यहाँ सोशल डिफरेंसेस होंगे, सोशल डिफरेंसेस होंगे तो मेरे यहाँ कॉन्फ्लिक्ट्स भी होंगे, और कोई भी कॉन्फ्लिक्ट जो है वो परमानेंटली रिजॉल्व नहीं हो सकता। तो उसके लिए बेस्ट सुटेबल कंडीशन है मेरे यहाँ democracy. तो अगर democracy मुझे ये ऑप्शंस देती है कि हमारे यहाँ सोशल डाइवर्सिटी भी एकोमोडेट हो सकती है और कॉन्फ्लिक्ट का रिजोल्यूशन भी हो सकता है, तो इससे अच्छी बात मेरे पास क्या हो सकती है। चौथा, ऐसा नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में नहीं होता। अगर हम कॉन्ट्रास्ट करें कि भाई democracy को कंपेयर करते हैं हम डिक्टेटरशिप से, तो डिक्टेटरशिप में हम देखेंगे तो वहाँ पे डिक्टेटरशिप जो होती है, बाकी फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट जो हैं जो कि डेमोक्रेटिक नहीं है, उनको ज़्यादा मतलब नहीं होता कि भाई कितने सोशल डिफरेंसेस हो रहे हैं, कितने इंटरनल डिफरेंसेस हो रहे हैं, क्या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं लोगों के बीच में। उनके पास एक सीधा रिजोल्यूशन है कि वो फोर्स करेंगे और सबको चुप कर देंगे या ख़त्म कर देंगे। तो democracy से मेरे पास एकोमोडेशन भी हो सकती है और डिस्प्यूट्स का क्या हो सकता है, रिजोल्यूशन भी हो सकता है। अब क्या वो कंडीशन है to achieve accommodation of social diversity. Social diversity को हम कैसे अचीव कर सकते हैं? हमने ये तो कह दिया ना कि भाई democracy है, सोशल, अ, इसके, इसमें जो है सोशल डाइवर्सिटी का अकोमोडेशन हो जाएगा। तो कोई भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कैसे कर सकती है अकोमोडेशन सोशल डाइवर्सिटी का? तो उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। सबसे पहले ये ध्यान में रखना है हमें कि democracy is not simply a rule by majority opinion. ऐसा क्यों कहा हमने? ऐसा हमने इसलिए कहा क्योंकि democracy में जो गवर्नमेंट है वो मेजॉरिटी पार्टी बनाती है, जिस पार्टी को मेजॉरिटी वोट्स मिलते हैं, जिसको मेजॉरिटी मिलती है वही गवर्नमेंट बनाती है। लेकिन democracy का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ मेजॉरिटी ही रूल कर रही है। क्यों? क्योंकि मेरे यहाँ democracy में माइनॉरिटी का भी उतना ही रोल है, मेरे यहाँ अपोजिशन का भी उतना ही, उतना ही महत्व है जितना मेरे यहाँ मेजॉरिटी का है। उनके अपोजिशंस को, उनके व्यूज को, उनके आइडियाज को भी मुझे साथ में लेके चलना है। Rule by majority does not become rule by majority community in terms of race और रिलीजियस, रिलीजन और लिंग्विस्टिक ग्रुप्स। दूसरा ये कि अगर मेरे यहाँ रूल बाय मेजॉरिटी हो रहा है तो उसका मतलब ये नहीं कि वो मेजॉरिटी बाय रिलीजन हो गया। सपोज मानिए गवर्नमेंट बन गई, गवर्नमेंट किसी एक मेजॉरिटी ग्रुप से बन गई, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो मेजॉरिटी ग्रुप पर्टिकुलर रिलीजन का है तो उस डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में वही रिलीजन प्रिवेल करेगा, वही लैंग्वेज प्रिवेल कर, करेगी, वही रेस प्रिवेल करेगी, जिसका हमने सबसे अच्छा एग्जाम्पल देखा था श्रीलंका में। श्रीलंका में सिन्हाली जो थे वो क्या थे, मेजॉरिटी में थे। उन्होंने गवर्नमेंट बनाई और उसके बाद क्या करा उन्होंने, उन्होंने सिन्हाला को फेवर करना शुरू कर दिया। उन्होंने बुद्धिज्म को प्रोटेक्ट और फॉस्टर और रिस्पेक्ट करने के लिए अमेंडमेंट कर दी कॉन्स्टिट्यूशन में। तो पहली बात क्या है मेरे यहाँ कि democracy का रूल का मतलब ये नहीं, मेजॉरिटी रूल का मतलब ये नहीं कि माइनॉरिटी के ओपिनियन को, माइनॉरिटी के व्यूज को हम कंसिडर नहीं करेंगे। मेरे यहाँ बैलेंस होता है। democracy की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे बैलेंस रहेगा। मेजॉरिटी ओपिनियन को काउंटर करने के लिए मेरे पास माइनॉरिटी ओपिनियन है जो कि टैकल करेगा मेजॉरिटी की पॉलिसीज को, लॉज को। और दूसरा कि अगर मेजॉरिटी की सरकार मेरे यहाँ बन रही है तो उसका मतलब ये नहीं कि that, that is majority by religion और एनी पर्टिकुलर लैंग्वेज और रेस।
ये दोनों पॉसिबिलिटी जो है ये पहले ही हम क्या कर देते हैं, हम ख़त्म कर देते हैं। और तीसरा ये कि every citizen has a chance of being in majority at some point of time, क्योंकि democracy है, सबके पास राइट टू पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, सबके पास इक्वालिटी है, सबके पास पॉलिटिकल इक्वालिटी है, तो कोई भी सिटीजन आज सपोज मानिए one community of citizen majority में है तो वो जैसा चाह रहे हैं वैसा कर रहे हैं, तो कल को ऐसा भी हो सकता है कि पावर शिफ्ट हो, जो जो कल को माइनॉरिटी में थे कल को जिनके ऊपर पावर इंपोज करी जा रही थी आज वो मेजोरिटी में आ जाए। लेकिन ऐसा होने की जरूरत ही नहीं है। जब अगर हम सबको साथ लेके चलेंगे तो कोई भी हमारे यहाँ पावर में आ जाए फिर सबको एक ही प्रिंसिपल फॉलो करना होगा। तो ये कुछ कंडीशंस है कि कैसे मेरे यहाँ सोशल डाइवर्सिटी एकोमोडेट हो सकती है। Lastly dignity and freedom of citizens. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये है बेडरॉक democracy का कि हमारे यहाँ क्या होता है, डिक्टेटरशिप में मुझे नहीं मिलती डिग्निटी ऑफ सिटीजन, डिक्टेटरशिप में उतनी फ्रीडम नहीं है सिटीजन्स को जितनी democracy में। democracy में हमारे पास right to speech and expression है, हमारे हम खुल के बोल सकते हैं, अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं। मेरे पास right to life and personal liberty है, मेरे पास आज़ादी है, मेरे पास क्या है, इक्वालिटी है। हम मेरे पास कहाँ पर नहीं मिलेगी, डिक्टेटरशिप में नहीं मिलेगी हमें ये चीज़ें। तो सिटीजन्स, तो passion for respect and freedom are the basis of democracy, जो मैंने बोला कि ये तो बेडरॉक फाउंडेशन होते हैं democracy के, रिस्पेक्ट और फ्रीडम। तो वर्ल्ड वाइड क्या हो चुका है कि डेमोक्रेसीज ने इस प्रिंसिपल को, रिस्पेक्ट को, फ्रीडम को, डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल या सिटीजन्स को अडॉप्ट कर लिया है। अब आपको हर कंट्री के जहाँ पे democracy है वहाँ के सिटीजन्स में आपको ये प्रोविजन देखने को मिल जाएंगे। हमारे इंडिया में तो है, हमारे इंडिया में तो ऑलरेडी फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल 14 हमारे यहाँ क्या है, राइट टू इक्वालिटी। आर्टिकल 14 हमारे यहाँ इक्वालिटी को प्रमोट करता है। फिर मेरे पास क्या है, आर्टिकल 21 है, फंडामेंटल राइट है, जो कि हमारे पास क्या है, right to life and liberty है। तो हमारे यहाँ तो है ये, जितनी भी डेमोक्रेसीज हैं वहाँ पे लगभग ये प्रोविजंस, ये रिकॉग्निशन देखने को मिल जाते हैं। तो अब democracy में हमारी जो सोसाइटीज़ रही हैं वो किसी भी देश की, कहीं भी हमारे यहाँ जो सोसाइटीज़ अर्लियर रही हैं पहले से, वो मेल डोमिनेंट रही हैं। मेल डोमिनेंट मतलब कि वहाँ पे जो मेल जेंडर है उनका ज़्यादा रोल था और वहाँ पे जो अपोजिट जेंडर यानी जो फीमेल जेंडर है उन, उसको क्या किया जाता था, सप्रेस किया जाता था। लेकिन जैसे हमारे पास डेमोक्रेसीज आई तो हमारे पास इन सब चीज़ें आ गई, हमारे यहाँ डिग्निटी आया, हमारे यहाँ डिग्निटी फॉर ऑल आया, रिस्पेक्ट फॉर ऑल आया, फ्रीडम फॉर ऑल आया। तो सभी डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ ने, सभी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ने अब डिग्निटी फॉर वुमेन को क्या मान लिया है, की इंग्रेडिएंट मान लिया है कि ये है तो ही हमारे यहाँ सक्सेस है। इंडिया में तो ऑलरेडी है, इंडिया में हमारे यहाँ डिग्निटी फॉर वुमेन है, हमारे यहाँ राइट्स हैं, हमारे यहाँ फंडामेंटल प्रोविजंस हैं। तो हर democracy, लगभग सभी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ने इसको अब एक्सेप्ट कर लिया है, इसको रिकॉग्नाइज कर लिया है। तो सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होती है, सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट होती है रिकॉग्निशन की, कि सबसे पहले मैं एक प्रिंसिपल को, सपोज मानिए हमारे यहाँ डिग्निटी और फ्रीडम की मैंने बात करी, तो इसको पहले मैं रिकॉग्नाइज कर रहा हूँ, इसको पहले मैं अडॉप्ट कर रहा हूँ, इसको पहले मैं रिकॉग्निशन दे रहा हूँ कि मेरे यहाँ से आज ये शुरू होगा, उसके बाद इस पे इंप्लीमेंटेशन का काम होगा, उसके बाद इस पे लॉ फॉर्मुलेट होगा। तो रिकॉग्निशन जो है वो सबसे पहला स्टेप है हमारे यहाँ कुछ भी चेंज लाने का।
कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज देख लीजिए, ये सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाती है इंडिया में, जो कि हमारे यहाँ थी। तो क्या हुआ इंडिया में जैसे जैसे democracy सक्सेस होती गई, इंडिया में जो कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज हैं वो ख़त्म होती गई। इनफैक्ट इसके लिए हमारे पास लॉज हैं, हमने इन, इनको ऑफेंस बना रखा है, पनिशेबल ऑफेंस है। ऐसा नहीं है कि अगर हमारे यहाँ प्रोविजंस आ गए कि भाई इंडिया में कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज नहीं होंगी, कास्ट इनइक्वालिटीज नहीं होंगी, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, तो कास्ट बेस्ड एट्रोसिटीज हमारे यहाँ ख़त्म हो गई हैं, हमारे यहाँ डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म हो गए, ऐसा नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि हमारे यहाँ कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज ऐसे चल रही हैं जैसे पहले चलती थी। अब हमारे यहाँ ये पनिशेबल ऑफेंस है। हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 17 जो है वो अनटचेबिलिटी को ऑफेंस बताता है। हमारे यहाँ आर्टिकल 15 है, वो जितना भी caste based discrimination, race, religion, जितने भी इन पे बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन है उनको ख़त्म करता है। तो अब हमारे यहाँ क्या हो गया, हमारे यहाँ कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटी को गलत माना गया, इसके पीछे लीगल और मॉरल सैंक्शन नहीं है हमारे यहाँ। अब हमारे पास फंडामेंटल राइट्स राइट्स हैं, जिसमें हमारे पास इक्वालिटी फॉर ऑल है, जिसमें हमारे पास जो जितनी ये प्रैक्टिसेस थी जो कि कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज़ को प्रमोट करती थी उनको ऑफेंस बनाया गया है। पार्लियामेंट ने लॉ बना दिए कि अगर कहीं ऐसा केस सामने आता है, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ है कास्ट को लेकर के, रेस को लेकर के, जेंडर को लेकर के, तो वो क्या कर सकता है, कंप्लेंट फाइल करे। उसको जो बंदा ऐसा करता है, जो भी पर्सन इन्वॉल्व पाया गया कि उसने एट्रोसिटी करी है, उसको सज़ा मिलेगी। तो अब हमारे यहाँ इतना शिफ्ट हो चुका है, पहले शायद हमारे यहाँ इतना नहीं था, पहले हमारे यहाँ कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन जो है वो ओपनली एक्सरसाइज किया जाता था। तो सबसे पहली बात वही है कि रिकग्निशन जो है वही बनाती है ऑर्डिनरी सिटीजन को अवेयर करती है कि भाई उसका ये पर्टिकुलर डेमोक्रेटिक राइट है, और अगर ये डेमोक्रेटिक राइट है तो उसका उसको अवेलेबल है, उसको वो एक्सरसाइज करना है, और अगर वो एक्सरसाइज वो नहीं करेगा तो स्टेट उसको उस राइट को गारंटी करवाएगा, जो कि नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स में ऐसा नहीं होता। नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आपको इतने राइट्स, आपको इतनी फ्रीडम, आपको ऐसी डिग्निटी नहीं देती। अब यही डिस्टिंक्टिव फीचर क्या है democracy का, कि democracy का डिस्टिंक्टिव फीचर ये है कि इसका जो एग्जामिनेशन है ना, इसका जो टेस्ट है वो कभी ख़त्म नहीं होता। आज हमें डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से अपनी कुछ एक्सपेक्टेशंस है कि भाई आज हमारी ये डिमांड फुलफिल नहीं हो रही, आज ये फुलफिल करा जाए, आज हमें जॉब्स की बहुत ज़रूरत है, आज हमें इस पर्टिकुलर चीज़ की ज़रूरत है, एजुकेशन की ज़रूरत है, पॉवर्टी ख़त्म करने की ज़रूरत है। जैसे ही हमारे पास ये एक्सपेक्टेशंस फुलफिल हो जाएंगी, हम नई एक्सपेक्टेशंस खड़ी कर देंगे। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का, एक democracy का टेस्ट जो है वो कभी ख़त्म नहीं होता, एक पूरा हो जाता है तो दूसरा शुरू हो जाता है। जैसे जैसे लोगों को बेनिफिट मिलते हैं वो फिर और बेनिफिट की डिमांड करते हैं, और अच्छे बेनिफिट की डिमांड करते हैं। आ, कल को गरीबी ख़त्म होगी, गरीबी का आ, हमारे पास खात्मा हो जाएगा तो हम कल कुछ को कल को कुछ और मांगेंगे। तो क्या होता है कि लोग रेगुलर बेसिस पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से अपनी एक्सपेक्टेशंस बढ़ाते रहते हैं, अपनी कंप्लेंट्स को लाते रहते हैं, उनको क्रिटिसाइज करते हैं। गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करना कोई बुरी बात नहीं है। डाइसेंट होना किसी भी democracy में उसके सक्सेस को दर्शाता है कि अगर मेरे यहाँ कंप्लेंट्स हैं किसी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से, अगर मेरे यहाँ एक्सपेक्टेशंस हैं, मेरे यहाँ क्रिटिसिज्म है, तो उससे मुझे पता चलता है कि भाई मेरी democracy जो है वो सक्सेस है।
क्योंकि हमारे यहाँ लोगों में कम से कम इतनी अवेयरनेस तो है कि वो गवर्नमेंट के एक्शंस को जज कर पा रहे हैं, उनसे एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं। और अगर एक्सपेक्टेशंस हैं तो मैं, अगर हमारे मम्मी पापा को हमसे एक्सपेक्टेशंस होती हैं, सबसे, सबको हमसे एक्सपेक्टेशंस है कि हम अच्छा पढ़ेंगे, लिखेंगे, अच्छे मार्क्स लाएंगे, अच्छे से समझेंगे, अच्छे नई नई क्लासेस में जाएंगे। तो अगर हमसे एक्सपेक्टेशंस हैं तो हम एक्सपेक्टेशंस पे खरे उतरते हैं, हम उसके लिए मेहनत करते हैं, हम उसके लिए दिन रात मेहनत करते हैं, अच्छे अच्छे एग्जाम देते हैं, बढ़िया पढ़ के पढ़ते लिखते हैं। तो क्या क्या इसका मतलब क्या है कि हम इस बात से चिढ़ जाएं कि किसी को हमसे एक्सपेक्टेशन है? नहीं, सेम वैसा democracy के साथ है कि गवर्नमेंट से लोग एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, उससे कंप्लेंट्स करते हैं, उसका क्रिटिसिज्म करते हैं बात बात पर। तो क्रिटिसिज्म से गवर्नमेंट नहीं चिढ़ेगी, क्रिटिसिज्म से लोग चिढ़ेंगे नहीं, बल्कि इससे क्या होगा, इससे अल्टीमेटली डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को सक्सेस मिलेगी। तो लोगों को क्या होता है, इससे लोगों को अपनी शक्ति का अंदाजा होता है कि भाई उनके वोट से डिफरेंस आ रहा है, कि उनके वोट में इतनी ताकत है कि वो वोट करेंगे तो गवर्नमेंट चेंज होगी, और गवर्नमेंट चेंज होगी तो फिर वो गवर्नमेंट से एक्सपेक्ट करेंगे, क्रिटिसाइज करेंगे, गवर्नमेंट को प्रेज भी करेंगे। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम जो है सिटीजन्स जो है, जो पीपल हैं, वो गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज ही करेंगे, वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को प्रेज भी करेंगे, अप्रिशिएट भी करेंगे, तारीफ भी करेंगे, कुछ अच्छे स्टेप्स को क्या करेंगे, तारीफ करेंगे उनकी। तो ये डिस्टिंक्टिव फीचर होता है democracy का कि इसका इम्तिहान कभी ख़त्म नहीं होता, इसका इम्तिहान हमेशा चलता रहता है। ये एक एक कड़ी को पार करती है तो उसके पास दूसरा लेवल आ जाता है, दूसरा लेवल पार करती है तो ये तीसरा लेवल आ जाता है। इसके पास जो टेस्ट के लेवल है वो इन्फिनिट है। हमारे यहाँ तो एग्जाम्स होंगे, ख़त्म हो जाएंगे, इसके एग्जाम्स जो हैं कभी ख़त्म नहीं होते, ये इन्फिनिट लेवल पे हैं जो कि चलते रहेंगे। तो इसी के साथ चैप्टर हमारा हुआ ख़त्म, पूरा हो गया चैप्टर हमने जो पढ़ लिया outcomes of democracy. अच्छा चैप्टर था, हमने democracy के outcomes पढ़े, कुछ एक्सपेक्टेशंस पढ़ी, और इसी के साथ हमारा civics का सिलेबस जो है वो ख़त्म हो गया है। अब हम क्वेश्चन एंड आंसर सेशन लेंगे। हमारे पास पॉलिटिकल पार्टीज़ का, outcomes of democracies का जो है क्वेश्चन आंसर बच रहे हैं हमारे पास, फेडरलिज्म का भी बच रहा है, तो देखेंगे हम क्वेश्चन आंसर सेशन। जब तक कि आप अपना रिवाइज करिए, पढ़िए, कुछ कॉन्सेप्चुअल बातें हैं जो कि याद रखने की हैं, बाकी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करिए, एग्जाम्स भी करीब आने वाले हैं, जब तक अपना ध्यान रखिए। Thank you.